Hisar today में आपका हार्दिक स्वागत है। मैं हूं Archana त्रिपाठी। दोस्तों, इस बार haryana की राजनीति की जब हम बात करें तो हर जगह चर्चा है कि क्या लोकसभा के साथ विधानसभा चुनाव एक साथ होंगे। हालांकि मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने बार बार इस बात को नकारा है। उन्होंने अपने कई प्रेस कॉन्फ्रेंस में इस बात का जिक्र किया है कि विधानसभा चुनाव अपने नियमित समय पे होंगे। अभी उनका फोकस सिर्फ विकासशील परियोजनाओं को गति देने में है। मगर विपक्ष उनकी इस बात से सहमत नहीं है। विपक्ष अपने कार्यकर्ताओं को ये निर्देश दे चुका है कि भाई तैयार हो जाओ, हो सकता है लोकसभा के साथ विधानसभा चुनाव एक साथ हो जाएं। विपक्ष को इस बात का डर क्यों क्यों घबराया हुआ है? दरअसल उनकी घबराहट का कारण है कि जब पांच नगर निगम चुनावों में भारतीय जनता पार्टी ने जीत का परचम फहराया और जींद उपचुनाव के जो नतीजे भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में हुए, उसी दौरान भारतीय जनता पार्टी का एक आंतरिक सर्वे चल रहा था और इस सर्वे में इस बात का खुलासा हुआ है कि उन्होंने अपनी रिपोर्ट में बताया है कि आज की स्थिति को अगर देखा जाए तो अगर haryana में लोकसभा और विधानसभा चुनाव एक साथ होते हैं तो पूरा का पूरा माहौल भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में है। भाजपा के अपने आंतरिक सर्वे में न केवल सर्जिकल स्ट्राइक के मुद्दे से भाजपा को फायदा होने की बात कही है, बल्कि ये भी कहा है कि जिस प्रकार से मनोहर लाल खट्टर सरकार ने haryana में ग्रुप डी की जो परीक्षाएं आयोजित की थी और यहाँ पे काफ़ी असंख्य लोगों को रोज़गार मिला था, उसके साथ ही जेबीटी का जो मसला है, तकरीबन बारह हज़ार सात सौ इकतीस जेबीटी अब शिक्षक के तौर पे पहचाने जाएंगे, उनका मसला है, या किसानों की अगर हम बात करें या श्रमजीवी योजना की बात करें, इन तमाम प्रकार की योजनाओं के कारण आज haryana के लोगों में bjp की अच्छी खासी छवि है। माहौल पूरा भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में है क्योंकि योजनाओं का फायदा काफ़ी लोगों तक पहुंचा है। चाहे आयुष्मान योजना की हम बात करें या हाल ही में प्रधानमंत्री narendra modi ने छः हज़ार रुपये की जो स्कीम है किसानों के लिए लाई थी, वह भी किसानों के खाते में पहुंच रहे हैं और किसान इससे काफ़ी खुश हैं। जो ज़मीनी रिपोर्ट है, जो हमने काफ़ी किसानों से भी बात की, उन्होंने इसमें खुशी जताई है कि इस योजना का उन्हें बहुत फ़ायदा हुआ है। तो इससे ये तो तय है कि पूरा का पूरा माहौल इन दिनों भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में लगा हुआ है। इतना ही नहीं, हम जो हमेशा बात करते थे जाट आरक्षण मुद्दे की, राम रहीम की, रामपाल की, ये जो तमाम जो मामले थे जो हमेशा haryana की सरकार मनोहर लाल खट्टर सरकार का सरदर्द बन के साबित हुए थे, वो भी मामले अभी शांत हैं। सब जगह शांति छाई हुई है। माहौल कुल मिलाकर कहा जाए तो पूरे पक्ष में भी है और साथ ही विपक्ष जिस प्रकार से बिखरा हुआ है उसका फायदा भी bjp को हो सकता है, ये भी इस आंतरिक रिपोर्ट में कही गई है। हालांकि जब इस मामले में बात की जाए तो हम ये भी आपको बताना चाहेंगे कि आज haryana की जो स्थिति है और सर्वे के अनुसार जिस बात का खुलासा किया है उसमें कहा गया है कि हो सकता है इस बार लोकसभा सीट में 10 सीटों को जीतने का दावा करने वाली मनोहर लाल खट्टर सरकार को शायद मायूसी हो, क्योंकि केवल आठ से नौ सीट bjp के पक्ष में जाती दिखाई दे रही है। वहीं बात करें विधानसभा चुनाव की, तो विधानसभा चुनाव में भी उनकी जो भारतीय जनता पार्टी की भले ही स्पष्ट बहुमत में उनको दिखाया गया हो, लेकिन काफ़ी ऐसी सीटें हैं जहां पे ऐसे रिजल्ट आएंगे जिससे भारतीय जनता पार्टी को मायूसी का सामना करना पड़ेगा। हम बात करेंगे विधानसभा चुनावों की। जैसा हमने बताया कि 10 लोकसभा सीटों में से तकरीबन 8 से 9 जा सकती है bjp को। रही बात विधानसभा के चुनाव के सीटों की, तो 90 में से सैंतालीस से 48 तक की सीटें इस सर्वे में, इस रिपोर्ट के जरिए बताई गई हैं कि इसमें bjp जीत सकती है। हम बात करें दूसरे नंबर की पार्टी कौन होगी haryana में जिसके जीत के आंकड़े ज़्यादा होंगे। जिस प्रकार से congress पर बराबर जो सत्ताधारी है वार करते आ रहे हैं, उनको बिखरा हुआ बताते आ रहे हैं, दूसरे नंबर की पार्टी हो सकता है congress ही साबित हो, क्योंकि इसमें congress को अट्ठारह, सोलह से 18 तक की सीटें, विधानसभा सीटें जीतते हुए दिखाया जा रहा है। जबकि हमारे पास जो रिपोर्ट आई है, ये सूत्र बताते हैं, उसमें इस बात का भी खुलासा किया गया है कि अगर आम आदमी पार्टी और जननायक जनता पार्टी एक साथ मिलकर चुनाव लड़ती हैं तो 10 या उससे अधिक सीटों पर वह कब्जा कर सकती हैं। रही बात एनएलओ की, सबसे पुरानी पार्टी ताऊ देवीलाल जी की पार्टी, जिनके नाम से इस पार्टी को देखा जाता है, उन उन पार्टी की हम बात करें तो तकरीबन 5 से 6 सीट, 7 सीट ऐसी दिखाई जा रही है। रही बात हाल ही में भारतीय जनता पार्टी से बगावत करके बाहर आए सांसद राजकुमार सैनी की, राजकुमार सैनी ने बसपा से गठबंधन कर लिया है और क्या इसका फायदा उनको होता है? वैसे इस रिपोर्ट में बताया गया है कि बीएसपी और लोकतंत्र सुरक्षा पार्टी के गठबंधन से इस पार्टी को तकरीबन 2 से 3 सीट जाती दिखाई दे रही हैं। वैसे बाकी के जो अन्य सीट के आंकड़े हैं, अन्य जो उम्मीदवार हैं स्वतंत्र रूप से खड़े होंगे, निर्दलीय खड़े होंगे, बाकी उनकी तरफ भी गुंजाइश है, उनकी जीतने की गुंजाइशें जताई जा रही हैं। चलिए हम बात करते हैं हिसार लोकसभा सीट की। अभी आप सोच रहे होंगे कि क्या हिसार लोकसभा सीट में भारतीय जनता पार्टी के लिए अच्छी खबर है। वैसे bjp का मानना तो यही है कि अच्छी खबर है, मगर ये रिपोर्ट ये भी बताती है कि हिसार में bjp के जीतने के आंकड़े कम हैं। जो हमने बताया कि 8 लोकसभा सीट जीतेगी और 2 सीटों पर उसको नुकसान होगा, वो यही सीटें हैं हिसार और रोहतक। रोहतक में कहा जा रहा है दीपेंद्र सिंह हुड्डा की जो सल्तनत है उसको bjp उखाड़ फेंकेगी, मगर ये bjp का कहना थोड़ा सा जल्दबाजी होगी, क्योंकि भूपेंद्र सिंह हुड्डा के साथ दीपेंद्र सिंह हुड्डा वहां पे अपनी सल्तनत को बचाए रखने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगाएंगे। रही बात हिसार की, जो सबसे इम्पॉर्टेंट बोले तो बहुत ही महत्वपूर्ण क्षेत्र है, लोकसभा क्षेत्र है। यहाँ पे amit shah भी आ चुके हैं और सभी की नज़र इसी क्षेत्र की तरफ है, क्योंकि यहाँ पे अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा आने वाला है। विकास की काफ़ी सारी परियोजनाओं को यहाँ में अमल में लाया जा रहा है। काफ़ी सारी योजनाओं का फ़ायदा उठाने वाले लोगों की जो संख्या है वो यहाँ पे ज़्यादा है। ऐसे में bjp को लग रहा है कि शायद हिसार में उनकी बात बन जाएगी, मगर bjp को यहाँ पे कड़ी मशक्क़त का सामना करना पड़ सकता है, क्योंकि ये जो खुफिया और आंतरिक सर्वे रिपोर्ट में इस बात का खुलासा किया गया है कि हिसार में bjp को मायूसी हो सकती है और यहाँ पे उसे बहुत मेहनत करनी पड़ सकती है। फिलहाल जब हिसार की हम बात करें तो हम यहाँ की विधानसभा की भी बात करना चाहेंगे। हिसार लोकसभा में तकरीबन नौ विधानसभाएं आती हैं और इन नौ विधानसभाओं के जब हम आंकड़े देखेंगे तो इसमें बताया गया है, जो रिपोर्ट जो सूत्र बताते हैं कि तकरीबन चार से पाँच विधानसभा जो सीट हैं उसमें bjp को जो उनका जो गणित है काफ़ी गड़बड़ाने वाला है और bjp का गणित जब गड़बड़ाएगा तो इसका असर सीटों में, लोकसभा सीटों पर भी पड़ेगा। फिलहाल बताया जा रहा है कि बरवाला, उकलाना, नलवा और हिसार ये चार पांच तकरीबन क्षेत्र हैं, विधानसभा क्षेत्र हैं जहां पे bjp को मायूसी का सामना करना पड़ सकता है और उनकी विपक्षी पार्टी यानी कि congress और जननायक जनता पार्टी यहाँ पे अच्छा खासा अपना खाता खोल सकती है। bjp के लिए ये रिपोर्ट काफ़ी चिंताजनक है क्योंकि उनके आंकड़े दस हैं लोकसभा सीट के और विधानसभा सीटों में वो पचास का आंकड़ा पार करना चाहती है। मगर क्या congress और जननायक जनता पार्टी उनका ये गणित बिगाड़ेगी? तो इस प्रकार से अगर हम भाजपा के आंतरिक सर्वे की रिपोर्ट के अनुसार बात करें तो haryana में अभी की जो स्थिति ऐसी है कि अगर लोकसभा और विधानसभा चुनाव एक साथ करवाए जाते हैं तो इसमें bjp को बहुत फायदा हो सकता है। वैसे भारतीय जनता पार्टी के नेता और मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर खुद नहीं चाहते कि लोकसभा और विधानसभा चुनाव एक साथ हो, मगर पार्टी के आला कमान और कुछ वरिष्ठ नेता इस बात पर जोर पकड़े हुए हैं कि अभी की जो स्थिति है वो भाजपा के लिए गोल्डन मूवमेंट है और इस गोल्डन मूवमेंट को भारतीय जनता पार्टी को गंवाना नहीं चाहिए। उन्होंने उन्हें ऐसा लग रहा है कि अभी कुछ जो नई पार्टियां हैं वो अपना अस्तित्व बचाने के लिए या अभी तक पार्टी को मजबूत करने की प्रक्रिया में लगी हुई हैं और कुछ पार्टियों का गठबंधन टूट चुका है जो कमज़ोर बनी हुई हैं। वही बात congress की तो वो बिखरी हुई है। ऐसे में bjp अगर एकजुट तरीके से मोदी वेव में लड़ती है, जिस प्रकार से सर्जिकल स्ट्राइक के बाद पूरा माहौल देशभक्तिमय हुआ है और लोग मोदी की तारीफ कर रहे हैं, प्रधानमंत्री मोदी के गुणगान कर रहे हैं, उससे पार्टी के नेताओं को लगता है कि अगर इसी स्थिति में हमने चुनाव करवा दिए एक साथ तो हो सकता है भारतीय जनता पार्टी को बहुत ही अच्छा रिजल्ट या बहुत ही अच्छा परिणाम मिलेगा। फिलहाल अब देखना यही है कि क्या लोकसभा चुनाव, विधानसभा चुनाव एक साथ होते हैं, क्या विपक्ष अभी से तैयारी कर बैठा है, ये तो आने वाला समय ही बताएगा। और देखना भी ये लाजमी होगा कि क्या विधानसभा जल्द भंग की जाती है या भारतीय जनता पार्टी और खुद मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर को ये विश्वास है, उनकी टीम इतनी मजबूत तरीके से काम कर रही है कि वह पूरी तरह से सक्षम है कि लोकसभा अगर हो भी गए तो विधानसभा में अपनी टीम के बलबूते वो अच्छे खासे बहुमत को पार कर लेंगे। तो चलिए इसी के साथ लेते हैं इजाज़त। नमस्कार।
hisar today, बदलते रहे समय के साथ।
hisar today चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें और पाएं हिसार की ताज़ा तरीन खबरें।